दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर रहा हूं Samsung Galaxy A14 5G और भाई साब इसकी डिजाइनिंग आप देखोगे ना तो यार काफी तगड़ा मोबाईल आपको देखने को मिल जाता है पर क्या आपको पता है जितना अच्छा ये मोबाईल फोन है ना उससे कई गुणा ज्यादा इसके अंदर आपको hidden features मिलते हैं जो की काफी next level होने वाले हैं अगर आपने ये मोबाईल फोन खरीदा है या फिर खरीदने की सोच भी रहे होना तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा important हो सकती है यानिकि बहुत ही जरूरी हो सकती है तो मैं आपको hidden features बताऊंगा उससे आपका जो मोबाईल का चलाने का तरीका है पुरा change हो जाएगा और काफी ज्यादा मज़ा भी आएगा चलाने के अंदर तो भीना किसी time waste के करते हैं वीडियो को start तो चलिए सबसे पहले में आपको कुछ मज़ेदार चीजें बताता हूँ जैसी के सेटिंग्स के अंदर चलते हैं अब यहाँ पर डिस्पले का option मिल जाएगा ठीक है ना नाइट में और डार्क मोड सेटिंग के ऊपर जाकर आप इसको उन कर सकते हूँ यानि कि आप क्या होगा जब सुबह होगी तो लाइट मोड हो जाएगा और नाइट होते ही वापस यहाँ पर डार्क मोड हो जाएगा तो अभी के लिए मैं इसको करता हूँ और यह यहाँ पर दिखाता हूँ दोस्तों जैसी कि आपने सुना होगा आपके मोबाइल की जो यहाँ पर रिफ्रेश रेट है वो 90 है तो यहीं पर है जैसी कि अभी 90 कर रखा है हमने इस्टेंड करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ देख सकते हो दोनों के अंदर डिफ्रें आप नहीं है तो आपको लगता है बेटरियार मुझे बचानी है तो आपको 60 पर रखना चाहिए या फिर गेमिंग कोई जरूरी काम करते हो तो आपको 90 पर कर लेना है और बेख जाओगे तो और भी यहाँ पर काफी सारी चीज़े मिल जाती है जैसी कि यहाँ पर आई कमफ से रख सकते हो और यहाँ पर स्क्रीन जूम यानि कि जो स्क्रीन के साइज है उसको भी बड़ी है चोटी कर सकते हो जैसे आपको अच्छा लगता है और यहाँ पर नीचे जाओगे तो यहाँ पर देखिए और नीचे जाना है इस पेनल का उप्शिन मिल जाता है यह काफी ज्यादा यूस्फूल होने वाला है यह देखे में को ओन करता हूं कि यहां से ओन कर लेना ठीक है अब यहाँ पर देख सकते हो आप यहां पर कुछ इस तरह शेश होने लग चुका है तो आप यहां पर क्या होगा दोस्तों यहां पर गलेरी वगरा एजलिए आजाएगा मत इदर से करोगे आप यहाँ पर आपके contact आजाएंगे दिखातों में एक बार, यह देखिए ऐसे करेंगे, यह देखिए हैंपर अगभी contact है नहीं तो allow कर लेना है और यहाँ से contact हम add कर लेना है, अभी हमारे mobile के अंदर कोई भी contact नहीं है, add contact के ओपर जाकर आप यहाँ से number add कर स दोस्तों आप और भी काफी अच्छी चीजे डाउनलोड करके यहाँ पर अपने mobile को आसान बना सकते हो, और यहाँ पर handle के ओपर जाकर यहाँ पर color वगरा चेंज कर सकते हो, जैसे कि अभी white है, तो यहाँ पर मैं rate कर लेता है, और जैसे कि जो size उसको भी बड़ा चोटा कर जाता है, यहाँ पर इससे काफी आसान हो जाता है, आपका mobile को चलाना, तो यहाँ पर अपने उमर्जी से कस्टमाइज कर सकते हो, और यहीं से अगर बेग जाओगे, तो यहाँ पर मिल जाएगा, नेवीगेशन बार, यानि कि आपको बताओगा यहाँ इतना अच्छा mobile है, तो यह नीची की जो buttons वगेरा है, यही ज़्यादा अच्छे नहीं लगते, तो आपको यहाँ पर gestures पर कर लेना है, अब यहाँ पर देखोगे, button नीचे hide हो चुके है, अब अगर बेग वगेरा जाना, इधर से करोगे, तो भी बेग चला जाएगा, और यहाँ पर home screen पर जा अगर आप left hand के अंदर बेग बटन वगेरा करना चाहो, तो left hand के अंदर भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, जैसे भी आपको रखना है, और यहाँ पर जैसी बेग आओगे, accidental touch protection, दोस्तो इसको अगर आपके on नहीं है, तो जरूर ओन कर लेना, इससे क्या होता है, कि जैसे कि आपके जैब के अंदर mobile रहता है, ठीके ना, तो वो touch जो है, automatic कुछ भी click हो जाता है, तो इसको आप on करोगे, तो दोस्तो आपके automatic कोई भी touch वगरा है, यहाँ पर click नहीं होगी, जो आप टच करोगे, वो ही touch होगा, और यहाँ पर touch sensitivity को on कर लीजिए, इसको on करने से दोस्त तो अब मैं आपको यहाँ पर call recording वगरा है, इसे related कुछ बताता हूँ, यहाँ पर calls के अंदर आना है, three doors के उपर click करना है, और यहाँ पर आपको काफी सारी तगड़ी तगड़ी चीज़े मिलने वाली है, जैसी कि record calls का सबसे पहले यही बता देता हूँ, तो यहाँ पर notification after recording यानि कि जब भी आपके पास कोई call recording होती है, तो उपर notification आ जाता है कि यह भाई आपने call recording इसकी recording की है, तो आप इसको off भी कर सकते हूँ, यहाँ पर फिर उपर नहीं आएगा, और auto record calls यानि कि मैं इसको ओन करता हूँ, अब यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर जित यहाँ से आप जाकर देख सकती हो, तो यहाँ पर आपनी मर्जी से आप record कर सकते हो, यहाँ पर चाहते हो कि मुझे मदलब सारी call तो नहीं करने, कुछ कुछ करने है, यानि कि जो आपके पास save नहीं है number उसकी call करने तो इसके उपर करोगे, तो वह automatic यहाँ पर call हो जाएगी जो भी आपके save नहीं है, call with specific number, यानि कोई अलग number आता है, कोई unique number आता है, तो ही आपकी call record होगी, तो आप अपनी मर्जी से कर सकते हो, सभी call record करने है, या फिर कुछ कुछ करने है, यहाँ पर आप लाइक कर सकते हो, और जैसी बेग जाओगी, अब यहाँ पर call बेग ग्रा जाकर अपनी खुद की वीडियो भी लगा सकते हो, जो भी आपको लगाने है, जैसे कि आपका है, मतलब कोई वीडियो है, परसनली, उसको भी आप यहाँ पर लगा सकते हो, और sound चाते हो, यानि कि उसकी अंदर कोई भी आवाज या गाना है, वो भी यहाँ पर show हो जाएग तो आप इसको ओन कर लीजिए, अब क्या होता है ना कि आपके अगर Bluetooth वोगेरा लगा रखा है, अपने कान के अंदर येरफोन वोगेरा, तो ही आपके यहाँ पर बोलता है कि भाई, इसका call है, पर आप चाहते हो नहीं यार, Bluetooth नहीं लगा के रखो, तो भी बोलना चाहिए, अब इसको ओन करना है, ये कहा है दोस्तों जैसे आपने Bluetooth लगा रखा है कानों के अंदर, और मोबाईल जेब के अंदर है, और आप बाइक पे चल रहे हो ठीके ना, तो यहाँ पर आपको call उठाने का टाइम नहीं मिलता है, या फिर ट्राफिक में रहते हो, तो यहाँ पर इसका मतलब यह है कि अगर इसको ओन कर लेते हो, तो आपने Bluetooth से पकड़ा रखा है अपने मोबाईल को, तो call और दो सेकिंड के अंदर, उट जाएगी, आपको उठाना भी नहीं पड़ेगा, और आप चाहते हो कि यार दो सेकिंड तो बहुत कम होगे, थोड़ा तो यार भा इसको प्रेस करोगे, आपकी जो कॉल है, वो कट जाएगी, तो इन चीजों को आप यहां पर कर सकते हो, और यहां पर देखिए, कोई एप यूज कर रहे हो, तो कुछ इस तरह से आप उपर से होता होगा, यह देखिए, कोई भी आप यूज करे हो, तो आप चाहते हो कि नह होगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा अधर कोल सेटिंग्स अब यहां पर देखिए हाइड कोंटेक्स दाउन नंबर शुक्ट कोल इंफोर्मेशन यानि कि जब भी कोई कोल आईगी उसकी पूरी इंफोर्मेशन आपको दीखेगी तो आप हाइड करना चाहते हो हाइड कर स और वीडियो अभी तक आपने लाइक नहीं किया ना तो यार जरूर कर दीजिए क्योंकि अभी तो ओर भी काफी सारे लिकिरी हैं तो चलिए दूस्टो मैं आपको बताता हो कि आप चाहते हो कि यार मुझे पता होना चाहिए क्यार मैं पूरी दिन में कितने घंटे तक यूज किया है मोबाइल को ठीक है ना तो यहां पर 7 मिनट हो रूख उसके अंदर सबसे ज्यादा सेटिंग को यूज किया है तो यहां पर शेटिंग शो हो रही है और आप एक दिन का नहीं पूरे एक महीने की डिटेल देख सकती हो देखी में 41 मिनट के लिए चैमरा ज्यादा यूज किया है गैलेरी यूज किया है और यहाँ पर 32 यहाँ मेरे पास मेसेज़े साये हैं 15 बार मैंने मोबाइल को अनलोग किया है मतलब लोग कानलोग करते ना तो 55 बार अनलोग किया है तो यह पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी पूरे एक महीने की कि आपने मोबाइल कितने घंटे तक यूज किया है और यह आपको ध्यान में होना भी बहुत ही जरूरी है कि आपका जो कीमती समय है आप कहां पर बिता रहे हो तो चली दोस्तों अब मैं आपको एक मज़ेदार चीज बताता हूं जैसी कि आप उन कर ले ना है डबल टेप्स शोiegen इनको आपको चलिक करना है और यहां पर कीजेगे बहुत ही ज्यादा जरूरी है जैसे कि अन क्या मतलब है मैं बताता हूं जैसे कि आप आपने देखा होगा काफी लोग करते हैं तो इनकी स्क्रीन ओफ हो जाएग तो कुछ इस तरह से होता है section off on हो जाएगी तो यार यह काफी अच्छा हो जाता है आपको पावर बटन प्रेस करने की जरूध पड़ेगी नहीं कुछ और करना पड़ेगा वसे डबल टेप करोगे आपकी स्क्रीन ओन ओफ हो जाएगी तो इसको कर सकते हो जो मैंने लिफ्ट टू वेक का ओन कराया था उसका मतलब यह जैसी कि आपका मोबाइल पड़ा है ठीक है ना कूछ नहीं करना बस आपको मोबाइल को सिंप्लिय से उठाना है जैसी आपने मोबाइल दिखाता हूं जैसी कि वहीं पर जाना आपको देखी कीव स्क्रीन ओन वाइल वीविंग इसका मतलब यह दोस्तों आप जैसी की मोबाइल चला रहे हो या फिर मोबाइल की तरफ देख रहे हो तब तक आपकी स्क्रीन ओफ नहीं होगी यानि कि आप कुछ भी मतलब पड़ से तो आप इसको ओन कर लीजिए और आप यह देखिए मैं यहां पर नीचे करता हूं नोटिफिकेशन वारा जाता है यह देखी तो यह चीजें भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती हैं यहां पर काफी लोग सोचते हैं यह कैसे गया तो इसको आप ओन या ओफ रख सकत मिल जाएंगे कुछ भी लिखना तो कुछी च्छीर से कर सकते ओब वे और जैसे कि आपको पीछे बलर की फोटो लेनी है पीछे सब कुछ बलर हो जाना चाहिए आपने देखा होगा केमरा से ड पर जाते हैं अलग-अलग फिल्टर ये देखिए जैसे भी फिल्टर आपको रखने वहां पर रख सकते हो तो अलग-अलग फिल्टर के बना सकते हैं और दो और की ओपर क्लिक करोगे तो यहाँ परो परो का Understandapanor Uma food Night Mode यानि कि दोस्तो आप जबBी फोटो क्लिकं करते हो नोर्म अगर रात में फोटो क्लिक करनी है तो आपय पर देखेए पास में लेके जाइप और यहाँ पर काफी inडिराख Hudson मिल जाती है देखिए तो आपको किसी भी चीज के पास में से कोई photo click करने है तो micro को अंदर जाकर यहाँ पर photo click कर सकते हो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि मुझे एक साथ में दो apps यूज़ करने है जैसे कि मतलब आप चाहते हो दो Facebook यूज़ करना है, दो WhatsApp यूज़ करना है, दो Snapchat यूज़ करना है, एक ही Mobile के अंदर, तो यह कैसे कर सकते हो भाई साब, तो इसके लिए आपको जाना होगा Settings के अंदर, और यहाँ पर देखे, Advanced Features के अंदर जाना है, सबसे निचे जाना है, Dual Messenger, अब यहाँ पर देखे, मेरे चीज़ बताता हूँ, जैसे कि आपके उपर कोई भी notification आता है, तो आप यहाँ से इसली clear कर देते हो, तो वो clear हो जाता है, पर दोस्तो आप चाहते हो कि यार मैं clear कर दूपर मेरे पास पूरी history मौजूद रहनी चाहिए, यानि कि पूरी एक साल के बाद यूज़ जाकर देखा होगा, आपके पास कोई भी WhatsApp का message आता है, तो यहाँ पर लोग screen के उपर ही show हो जाता है, और कोई भी उसको देख लेता है, तो आप चाहते हो कि उसी को hide करना है, तो hide कर दीजिए, अब यह तो पता रहेगा कि किसका message आया है, पर यह नहीं पता चलेगा कि किसका क्या message आया है, वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पर कर सकते हो, और alert and silent notification, notification only वो आपनी मर्जी से चूज कर सकते हो, तो चलेए बेग लेके चलता हूँ, और आपको जाना है advanced features के अंदर, अब यहाँ पर बैटरी के percentage और दिख रहे हैं, तो जो मैं बताने वाला हूँ, उसके लिए आपके आप देखना चाहते हो, किसका WhatsApp message किसने कब किया तक किसने phone पी किया ता, आप के लिए रिवीक कर देते हो, तो पूरी की पूरी हिस्ट्री हैं यहाँ पर मौजूद रहेगी, तो यह इसको आप जरूर ट्राइक कर सकते हो, यह बहुत ही जादे उस पूल हो सकता है, तो यार इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बनता ही है, तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आप एक साथ में दो एपस को यूज़ करना जाते हो, जैसे कि आप चाहते हो, यूटूब पर वीडियो पर वीडियो भी एक साथ में देखता रहूं, तो तो फिरए कैसे होगा, यह बहुत आसान है, दोस्तों जैसे कि यहां पर वीडियो फीचर मिलने माले है, जैसे कि यह देखिए, आप इसको छोटा भी कर सकते हो, वापस इसको इधर उद्ग इधर भी रक सकते हो, वापस पॉप अप में करना चाहो, तो पॉप अप में कर सक जाए है इसको मतलब कमहों हो जुए हु Winter कम दिखेगा और इसको य wzglादा करके सकते हो और आप इसको ज्यादा रखना चाते हो तो यह हैदा हो जाएगा यह देखि यहाल पर आप को क्या गरते श्रेटी स्क्राइब और सब्सक्राइब यह पर खुछ इस थरह से आप 2 ेयस को यूजर कर सकती हो तो यार की अच्छा से का मिल जाता आह तो दोस्तो यार इसमें से आपको सबसे अच्छा hidden feature कौन सा लगा आप comment करके ज़रूर बते हो तो आपका Samsung Galaxy A14 5G से related कोई भी सवाल हो तो आप मुझे comment ये description में my Instagram के link मिल जाए या आप उसे पूस सकते हो और दोस्तो अभी तक आपने यार चैनल को सबस्क्राइब नहीं गया ना तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिजे क्योंकि मैं ऐसे ही useful वीडियोज हमारे चैनल पर हर दिन लाता रहता हूँ मिलते हैं से किसी नई वीडियो के अंदर तब तक के लिए बाई बाई